ये आना बहुत जरूरी है आपको। दुनिया के किसी भी एग्जाम में बैठते हो आप, अच्छे एग्जाम में एसिड की स्ट्रेंथ न पूछे ऐसा हो ही नहीं सकता है, ये आपको आना चाहिए। किसी भी एग्जाम में बैठने वाले हो, चाहे मेडिकल एंट्रेंस देने वाले हो NEET, या IIT एग्जाम देने वाले हो, या इवन पीजीटी देने वाले हो, कुछ भी देने वाले हो, या केमिस्ट्री पढ़ना पसंद भी करते हो, तो ये सब आपको आना चाहिए। मजा आ रहा है ना? कितना शानदार लॉजिक है, देखो आप हर जगह यूज कर सकते हो, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है। कैसे हैं आप लोग? एकदम शानदार। आज हम लोगों के मिलने की वजह Acidic strength का लेक्चर 2 है। इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं फिनॉल का एसिडिक नेचर एंड, uh, फिनॉल के जितने होते हैं सब्स्टिट्यूटेड फॉर्म, उन सब की Acidic strength compare करेंगे। और यह लेक्चर बहुत यूजफुल होने वाला है आपके लिए, क्योंकि अक्सर आपसे फिनॉल की Acidic strength compare करता है अल्कोहल के साथ या कार्बोक्सिलिक एसिड्स के साथ, या अलग-अलग उसमें लगा के आर्थो पैरा मेटा पोजीशन पे अलग-अलग ग्रुप रख करके आपसे क्वेश्चन पूछता है। तो हम लोग इन सभी की Acidic strength अब की बार कंपेयर करने वाले हैं। तो तैयार होंगे आप लोग? तो शुरू किया जाए। Welcome आप सभी का इस शानदार लेक्चर के लिए। तो आइए हम लोग डिस्कस करते हैं फिनॉल का एसिडिक नेचर, यानी फिनॉल एसिडिक होता क्यों है। पहले डिस्कस करते हैं हम लोग फिनॉल एसिडिक होता क्यों है, मतलब पहले फिनॉल के एसिडिक नेचर के बारे में, फिर जो Substituted Phenol होंगे उनकी स्ट्रेंथ कंपेयर करेंगे। तो फिनॉल के एसिडिक होने के पीछे जो वजह है ये तो आपको समझना होगा। इसके पहले वाले लेक्चर में आपने देखा था Acidic strength करते, कैसे करते हैं कंपेयर। तो वहां पे आपने देखा था एसिड होने का मतलब होता है H plus लूज करना, एसिडिक नेचर का मतलब होता है H plus का निकलना, मतलब जो कंपाउंड H plus लूज करते हैं, क्या लिखा है, रिमूवल ऑफ H plus, जो कंपाउंड H plus लूज करते हैं उन्हें बोलते हैं उसके अंदर एसिडिक नेचर है। जरा सोचिए ध्यान, ध्यान से, अगर H plus के लूज करने से कोई कंपाउंड एसिड हो जाता है तो जाहिर सी बात है जो कंपाउंड H plus को आसानी से लूज करेगा वो हो जाएगा स्ट्रांग एसिड, और आसानी से H plus वही लूज करेगा जिसे H plus निकालने से फायदा होगा। फायदा मतलब स्टेबिलिटी। तो देखते हैं फिनॉल को H plus लूज करने से फायदा होता है या नहीं। अगर फिनॉल को H plus लूज करने से फायदा होगा तो रियली यह H plus लूज करना चाहेगा और ये बनेगा एसिड। देखिए यहां से अगर हम लोग करना क्या आपको, रिमूवल ऑफ H plus, ये हो जाएगा एसिडिक नेचर, ये बन जाएगा एसिड का एनायन। तो अगर यह H plus लूज करने से फायदा होने वाला है तो इसका मतलब एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, और आपको यही करना है स्टेबिलिटी ऑफ एसिड एनायन। जिस एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी वह एसिड ज़्यादा स्ट्रांग होगी। Acidic strength एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी के आधार पर करते हैं। एसिड के एनायन की जगह पे आप कंजुगेट बेस लिख सकते हैं, ऐसा आपने पढ़ा है पिछले वाले लेक्चर में। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे अगर हम इसका H plus निकाल दें यहाँ से, किसी बेस की प्रेजेंस में अगर इसका H प्लस बाहर निकाल दिया जाए, H प्लस तो O पर क्या आ जाएगा, माइनस। ये पहले पढ़े ही हो आप लोग। तो यहाँ पे देखिए ऐसे, ये डबल बॉन्ड यहाँ पे, डबल बॉन्ड यहाँ पे, यहाँ पर O पर आ जाएगा माइनस, ठीक। ये हो गया फिनॉक्साइड, ये है फिनॉक्साइड आयन, ठीक। अब देख सकते हो आप जो इस O पर माइनस आया है, ये minus charge single double single double single double, मतलब ये माइनस चार्ज, O का माइनस चार्ज। यार H प्लस के जाने के बाद O पर माइनस आएगा ना, तो जो फिनॉक्साइड आयन बना है, फिनॉक्साइड का जो O माइनस है, इसका माइनस चार्ज इस पाई बॉन्ड के साथ देखिए अल्टरनेट पे है, मतलब यह माइनस डीलोकलाइज करेगा। डीलोकलाइज का मतलब इसका स्थान बदलेगा। ये कह सकते हो आप, ये क्या है actually, stabilised by resonance, stabilised by resonance, ये रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज करेगा, इस वजह से इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा हो जाएगी। कैसे होगा, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आपने रेजोनेंस में पढ़ा है, पढ़ा है ना, रेजोनेंस न पढ़े हो आप देख सकते हो रेजोनेंस बाय SN Singh या कंजुगेशन बाय SN Singh, ये सभी टॉपिक आपको वहां मिल जाएंगे। इसे माइनस दिया गया है, इस माइनस इस पाई बॉन्ड को आप यहाँ शिफ्ट कर दो, यहाँ से लेके यहाँ तक कहीं शिफ्ट कर सकते हो, तो यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ प्लस आ जाएगा, प्लस और ये माइनस बॉन्ड बन जाएंगे। इसको आप ऐसे लिख सकते हो क्या, ये डबल बॉन्ड यहाँ पर है ही है, एक डबल बॉन्ड यहाँ पर और यहाँ पर हो जाएगा ओ डबल बॉन्ड, इस पर आ जाएगा माइनस, ठीक है। ये माइनस यहाँ आ चुका है। अब इस पाई बॉन्ड को ब्रेक करें इधर की साइड में, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ प्लस, ये बॉन्ड बन जाएगा। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, देखिए यहाँ पे डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड यहाँ पे है, एक डबल बॉन्ड यहाँ पे आ गया, ये माइनस चार्ज देखिए यहाँ पे है, डबल बॉन्ड देखिए ओ आ गया। अब देखिए फिर डबल बॉन्ड, फिर इस पाई बॉन्ड को शिफ्ट कर दें आगे आप, तो माइनस यहाँ पे आएगा, यहाँ प्लस, यहाँ बॉन्ड बन जाएगा। तो आप देखिए ऐसे यहाँ पर दिया गया, अब यहाँ पर माइनस आ चुका है, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड, और देखिए ऐसे। एक बार याद रखिए, जो माइनस में ले गए यहाँ से, आप चाहे इस पे दिखा दीजिए, चाहे यहाँ से यहाँ तक आधे तक दिखा, यहाँ से लेके हाफ तक कहीं दिखा सकते हो, ठीक है। तो ये माइनस आ चुका, अब इस पाई बॉन्ड को ब्रेक कर दो ऊपर की साइड में, ऊपर माइनस आ गया, सी पे प्लस, यहाँ बॉन्ड बन जाएगा। ये सब स्ट्रक्चर ड्रा करना आप सीखे हुए थे, थोड़ा सा डायरेक्ट कर दिया हमने। देखिए ऐसे ये हो जाए, यहाँ बॉन्ड एक है ही ऐसे, यहाँ बॉन्ड यहाँ पे है ही है, यहाँ प्लस आ चुका है, यहाँ पे माइनस है, डबल बॉन्ड हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा माइनस। यह माइनस कहाँ कहाँ जा रहा है, देखिए पहले माइनस ओ पर था, अब माइनस आर्थो पे आ गया, ठीक है, फिर पैरा पे आ गया, फिर आर्थो पे, फिर ओ पे, मतलब माइनस चार्ज डीलोकलाइज करेगा, कर रहा है। इसका मतलब इसके अंदर क्या है, रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज कर रहा है। इसका मतलब फिनॉल रियली क्या है, एसिडिक नेचर का। H प्लस लूज करने वाले एसिड होते हैं, तो H प्लस लूज करके बनाएगा एसिड का एनायन, तो जिसके एसिड का एनायन ज्यादा स्टेबल होता है वो एसिड स्ट्रांग होती है। याद रहेगा ना, H प्लस लूज करने वाले एसिड होते हैं, ठीक। तो जाहिर सी बात है जो H प्लस लूज कर रहा करेगा आसानी से, नहीं समझे भाई हमने क्या बोला, H प्लस लूज करना एसिडिक नेचर कहलाता है। अब जरा ध्यान से सोचो, अगर H प्लस लूज करना एसिड की पहचान है, जाहिर सी बात है जो आसानी से H प्लस लूज करेगा वह होगा स्ट्रांग एसिड, और आसानी से H प्लस वही लूज करेगा जिसको H प्लस लूज करने से फायदा होगा। फायदा मतलब स्टेबिलिटी है ना। देखो H प्लस लूज करना एसिड की पहचान, तो बन जाता है एसिड का एनायन, और जिस एसिड के भाई अगर यह ज्यादा स्टेबल हो जाएगा तो H प्लस लूज करना चाहेगा, तो जिस एसिड का एनायन ज्यादा स्टेबल होगा वह एसिड ज्यादा स्ट्रांग होगी, उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। तो यह फिनॉल है, फिनॉल ने H प्लस लूज किया तो बन गया फिनॉक्साइड आयन। फिनॉक्साइड आयन का जो माइनस है सिंगल डबल, यानी यह minus charge in pi bond के साथ अल्टरनेट पे है, मतलब रेजोनेंस करेगा तो रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज कर गया। इसका मतलब इसका एनायन फिनॉल के H प्लस जाने के बाद बना हुआ फिनॉक्साइड आयन रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज है, इसका मतलब यह एसिडिक नेचर आसानी से शो करेगा। समझ गए ना। हाँ, एक बात और याद रखिएगा, फिनॉल के लिए फेमस है, देखिए बी आर लिखा रहता है, कहा जाता है कि फिनॉल ब्लू लिटमस को रेड कर देता है, तो लिटमस का बिहेव आप याद रखिएगा, B R blue red. Litmus जो पेपर मार्केट में अवेलेबल है, या तो ब्लू कलर का मिलेगा आपको या फिर रेड कलर का, ठीक। तो इसका बिहेव एसिड और बेस में क्या होता है आपको याद रखना है। किसी एक को याद कर लेते हैं, दूसरा उसका उल्टा कर देंगे। जैसे देखिए यहाँ पे ए बी आर लिखा है ब्लू रेड, तो ए बी आर याद कर लो आप। ए का मतलब यहाँ पे एसिड है, ए का मतलब यहाँ क्या है, एसिड, ठीक है। एसिड में ब्लू लिटमस रेड हो जाता है। एसिड में याद रखना क्या, एसिड में ब्लू लिटमस रेड हो जाता है। इसका अर्थ यह है कि, कि अगर लिटमस ब्लू है तो रेड होगा एसिड में डालने पर, ये अगर पहले से रेड है तो रेड ही रह जाएगा, इसका उल्टा बेस में हो जाएगा और क्या, ठीक है। आते हैं इस टॉपिक पे। तो फिनॉल क्या करेगा, फिनॉल अगर एसिड है तो एसिड में ब्लू लिटमस डालोगे तो वो हो जाएगा रेड, अगर रेड डालोगे पर तो रेड ही रह जाएगा, ठीक है भाई। जो आते देखिए यहाँ पे इसके पहले वाले लेक्चर में क्या था, उन्होंने अल्कोहल से इसकी Acidic strength किया था कंपेयर। देख लो एक एग्जांपल, जैसे हम लेते हैं आप मान लो ethyl alcohol C H three C H two O H, ये है एथिल अल्कोहल, ये कौन है, या एथेनॉल बोल सकते हो, एथिल अल्कोहल। इसमें से अगर आप H प्लस निकालेंगे ये बन जाएगा C S three C S two O minus, है ना। इसे आप नाम देंगे इथॉक्साइड आयन, ये हो गया इथॉक्साइड आयन। अब यहां देखो क्या है, इसमें O पर माइनस चार्ज है और बगल में एक पूरा क्या है, एक पूरा क्या है, प्लस आई ग्रुप है। ये क्या है, प्लस आई ग्रुप है। प्लस आई का मतलब इलेक्ट्रॉन आगे रिलीज करने वाला, आगे इलेक्ट्रॉन भेजेगा ये, और यहाँ पर माइनस चार्ज पहले से है, और यह जब इलेक्ट्रॉन भेजेगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉनों का और ज्यादा कलेक्शन होगा, मतलब माइनस चार्ज बढ़ जाएगा। और आप जानते हो जहां चार्ज बढ़ता है उसकी स्टेबिलिटी घट जाती है। क्या है, stability of ion inversely proportional to magnitude of charge, यानी कि अगर यहाँ पे माइनस है, माइनस का मतलब इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, चार्ज ज्यादा है, या और ज्यादा प्लस आई से इलेक्ट्रॉन भेजेगा। जब प्लस आई से इलेक्ट्रॉन भेजेगा यहाँ पे ओ पे निगेटिव चार्ज बढ़ जाएगा, इसकी स्टेबिलिटी घट जाएगी। यानी एथिल अल्कोहल के से H प्लस निकालने के बाद बना हुआ इथॉक्साइड आयन डीस्टेबलाइज कर रहा है प्लस आई इफेक्ट द्वारा, यानी कह सकते हो destabilised by by plus I effect, plus I effect, ठीक है। तो इसकी Acidic strength घट जा रही है। जबकि फिनॉल में क्या है, फिनॉल से H प्लस निकालोगे तो बन गया फिनॉक्साइड आयन, और फिनॉक्साइड आयन जो माइनस है सिंगल डबल रेजोनेंस के द्वारा देखिए स्टेबलाइज देखिए, यानी फिनॉल से H प्लस जाने के बाद जो फिनॉक्साइड बनता है रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज है, और जिस एसिड का एनायन ज़्यादा स्टेबल होता है उस एसिड की स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। इसका अर्थ यह हुआ कि फिनॉल स्ट्रांग एसिड है एज कंपेयर टू अल्कोहल। आगे वाले लेक्चर में पढ़ेंगे हम लोग जब फिर फिनॉल को कंपेयर करेंगे, यहाँ पे क्या है, फिनॉल अल्कोहल से अधिक एसिडिक है। इसके आगे जो लेक्चर होगा उसमें पढ़ेंगे फिनॉल को कंपेयर करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ, या कार्बोक्सिलिक एसिड से कम एसिडिक पाया जाएगा, वहां रीजन के साथ देखा जाएगा। अभी आज हम लोग केवल और केवल फोकस करेंगे फिनॉल और Substituted Phenol पर, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं अलग अलग तरह के फिनॉल के Acidic strength की तुलना। कोई डाउट है किसी को? अब डिस्कस करेंगे Substituted Phenol की Acidic strength. तैयार है आप? आइए देखिए जरा इसको ध्यान से। तीन तरह के फिनॉल आपको मिल सकते हैं। एक केस तो आपके सामने दिख रही है, फिनॉल का नाम है स्ट्रक्चर। सेकंड केस हो सकती है मेरे बच्चों, आपको फिनॉल इस टाइप का दिखाई दे। देखिए ये तो आपको पता है कि जो अल्टरनेट पे पाई बॉन्ड है आप उसको एक ऐसे दिखा सकते हो ना, यहाँ पे OH, एक ऐसा फिनॉल हो जिसमें ग्रुप लगे हों, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगे हों, एक ऐसे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन देने वाले ग्रुप लगे हों, ऐसे ग्रुप हो सकते हैं। और कुछ फिनॉल्स आपको ऐसे मिलेंगे, पहले तो बनाई फिनॉल दिखे ऐसे, ये फिनॉल, कुछ फिनॉल्स आपको ऐसे मिलेंगे जिसमें लगा हो कोई इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप ऐसे, या इसे आप एक नाम और दिए होंगे याद हो तो, इलेक्ट्रॉन विदड्राइंग ग्रुप, याद है ना। तीन तरह के फिनॉल आपको मिल सकते हैं। एक तो नॉर्मल फिनॉल जिस रिंग पे कुछ ना हो, पढ़ना है सब्स्टिट्यूटेड मतलब इस रिंग के चाहे आर्थो पे चाहे मेटा पे चाहे पैरा पे, पोजीशन जानते हो ना आप लोग। अगर यह OH फिनॉल या मेन हो गया, इसके रिस्पेक्ट में बगल वाली पोजीशन आर्थो, चाहे इधर से बोले दोनों आर्थो है, ये मेटा ये भी मेटा, ये पैरा होती है, तो ये कहीं भी हो सकते हैं। कहाँ कहाँ पे होंगे आगे देखते हैं। फिलहाल इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप कोई इसमें रहे और कोई इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाला हो या विड्रा करने वाला हो, ऐसे ग्रुप हो सकते हैं। अब पहचानना है इस तरह के फिनॉल आपको मिलते हैं तो इनकी Acidic strength कैसे कंपेयर करेंगे। बहुत आसान होगा, बस बने रहें साथ में। तो पहले खुद पहले खुद से जरा सोचिए, अरे थोड़ा सा वीडियो पॉज करो यार, और क्या, दो चार दस सेकंड दो फिर सोचो। अगर नहीं कर पाओगे तो हम लोग तो साथ में हैं ही हैं। तो आइए हम लोग तरीका जानते ही हो क्या लॉजिक है। लॉजिक बेटा ये है, H प्लस देने वाले एसिड होते हैं, H प्लस देने वाले एसिड होते हैं। जरा ध्यान से सोचो, अगर H प्लस लूज करना एसिड की पहचान है तो जो H प्लस लूज करेगा आसानी से वो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, और आसानी से H प्लस वही लूज करेगा जिसको H प्लस लूज करने से फायदा होगा। फायदा मतलब स्टेबिलिटी। H प्लस लूज करना एसिड की पहचान, H प्लस लूज करने से बनता है एसिड का एनायन, एसिड के एनायन को कंजुगेट बेस ही बोलते हैं। तो जिस एसिड का एनायन ज्यादा स्टेबल होता है वही एसिड आसानी से H प्लस लूज करती है और वही होती है स्ट्रॉन्ग एसिड, मतलब उसी एसिड की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है। तो <clears throat> जो आपके पास तीन तरह के फिनॉल हैं, इन तीनों के H प्लस को निकालिए और H प्लस निकाल के जो एनायन बनेगा उनकी स्टेबिलिटी कंपेयर कर दें। जिसके एनायन की स्टेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी वह एसिड, उस एसिड की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। अब तो कर लोगे, हम भी आपके साथ करना चाहेंगे, साथ दोगे और देखते हैं, मिलके देखते हैं। मेरे बच्चों अगर इसमें से हम H प्लस निकाल दें, मान लो यहां देखो, इसमें से अगर H प्लस निकाल दें हम आपके लिए, तो ये हो जाएगा, यहां पर O पर माइनस आ जाएगा, हो जाएगा ना, ये हो जाएगा फिनॉक्साइड। हमने फिनॉल से निकाल दिया H प्लस, ठीक है, यहां से H प्लस निकाल दिया हमने, ये हो जाएगा फिनॉक्साइड।
ये क्या हो गया, फिनॉक्साइड। अगर एक में चाहते हो ऑल्टरनेट पे पाई बॉन्ड देखना, देखो डबल बॉन्ड यहाँ पे है, डबल बॉन्ड यहाँ पे है, डबल बॉन्ड यहाँ पे है, फिनॉक्साइड है ये। ऐसे यहाँ से निकाल दो H प्लस, यहाँ से निकालोगे आप H प्लस तो इसका फिनॉक्साइड ऐसे बन जाएगा। ये होगा Substituted फिनॉक्साइड, है ना। यहाँ पर ऊपर माइनस होगा, इसमें क्या है, कोई इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, ऐसे होगा। और यहाँ से भी H प्लस निकाल सकते हो आप, बस डिफरेंस ये है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप है, विड्राइंग बोल सकते हो ना बेटा, ऊपर माइनस हो जाएगा और ऐसे पाई बॉन्ड है। इसमें है इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग ग्रुप या फिर इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप, है ना। विथड्रॉइंग मतलब अपनी तरफ खींचने वाला। तीन तरह के एनायन आपके सामने आ गए। अगर आप इन तीनों की स्टेबिलिटी कंपेयर कर ले गए तो समझिए आप एसिड की स्ट्रेंथ पहचान गए। करोगे साथ में, बोलिए। <clears throat> आज देखते हैं ये रिंग का कंजुगेशन समय कॉमन है, देखो माइनस है, सिंगल डबल है, समय ऐसा होगा, रिंग का कंजुगेशन बराबर हो गया है कि नहीं। अंतर कहां पे आ रहा है, अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लेने वाला ग्रुप है। अंतर समझो बेटा, इसमें तो फिक्स है, रिंग कॉमन है, छोड़ो आप, डिफरेंस देने का डिफरेंस लेने का, है ना। और कहानी क्या है, जहां पे चार्ज ज्यादा होता है उसकी स्टेबिलिटी कम। एक्चुअल में न्यूट्रल कंपाउंड ज्यादा स्टेबल होते हैं चार्ज वाले से। जरा सोचो ध्यान से, अगर न्यूट्रल ज्यादा स्टेबल है चार्ज वाले से, अगर सब के सब चार्ज वाले हों, जिसपे चार्ज कम होगा उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। चार्ज कम, देखो चार्ज जो न्यूट्रल क्या है, मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज है, यह इन्वर्सली स्टेबिलिटी के है, तो चार्ज कम होगा तो स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, और चार्ज ज्यादा तो स्टेबिलिटी कम, उल्टा है कि नहीं। देखो यहाँ पे हम तीनों के चार्ज का मैग्नीट्यूड कंपेयर करेंगे, करें। देखो बेटा यहाँ पे ये चार्ज यहाँ का फिक्स, यहाँ पे देखो जरा, ये इलेक्ट्रॉन अगर देने वाला ग्रुप है, यह आगे इलेक्ट्रॉन भेजेगा यहाँ पे, यहाँ माइनस पहले से है, माइनस का मतलब यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, और यह और दे इलेक्ट्रॉन उसके पास माइनस जाए तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की मात्रा और बढ़ेगी, चार्ज बढ़ जाएगा, स्टेबिलिटी घट जाएगी, है कि नहीं। यहाँ देखो चला बेटा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग है, इलेक्ट्रॉन को अपने पास बुलाएगा, जो इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, इलेक्ट्रॉन की जब कमी होगी, कमी होगी तो चार्ज घटेगा, चार्ज घटेगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी, इसकी स्टेबिलिटी बढ़ रही है, जबकि इसकी स्थिर थी, इसकी घट रही है, इसकी स्टेबिलिटी बढ़ रही है। अंतर समझ आएगा नहीं? यानी इन तीनों में जो थर्ड वाला है, थर्ड वाले की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, इसमें ऐसा इसकी ज्यादा है, फिर फर्स्ट वाले की है, फर्स्ट वाले की, फिर सेकंड वाले की। ये तो हो गई एनायन की स्टेबिलिटी, ठीक। ये है stability of anion, stability of anion.
ठीक है, ये है स्टेबिलिटी ऑफ एनायन, ये तो पढ़ लिया। और जो स्टेबिलिटी एनायन की होगी वही एसिड की स्ट्रेंथ की होगी, यानी सेम पैटर्न इसमें जो दिया गया है, तीन तरह के फिनॉल आपके पास हैं, इसमें तीसरा वाला फिनॉल ज्यादा एसिडिक होगा as compare to first, and first वाला ज्यादा होगा सेकंड। ये है Acidic strength, यानी एसिड की स्ट्रेंथ। ये आना बहुत जरूरी है आपको। दुनिया के किसी भी एग्जाम में बैठते हो आप, अच्छे एग्जाम में acid ki Shakti न पूछे ऐसा हो ही नहीं सकता है, ये आपको आना चाहिए। किसी भी एग्जाम में बैठने वाले हो, चाहे मेडिकल एंट्रेंस देने वाले हो NEET, या IIT एग्जाम देने वाले हो, या इवन पीजीटी देने वाले हो, कुछ भी देने वाले हो, या केमिस्ट्री पढ़ना पसंद भी करते हो, तो ये सब आपको आना चाहिए। मजा आ रहा है ना? कितना शानदार लॉजिक है, देखो आप हर जगह यूज कर सकते हो, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है। हम लोग कितना आसान तरीका, बस H plus निकालना है बेटा, जो एसिड का एनायन मिलेगा उसी एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी कंपेयर कर देना है। और हम लोग पूरे GOC में स्टेबिलिटी कंपेयर करना सीखे हैं, और आपने अगर इसे कंपेयर कर लिया स्टेबिलिटी, बस वही हो जाएगा उसी एसिड का स्ट्रेंथ। ठीक, खास बात एक और सुनो, <clears throat> अगर आपने यहां तक कर लिया तो कभी-कभी आपसे पूछता है कंपाउंड देके इनके pKa की वैल्यू पूछता है, पीएच की वैल्यू पूछता है, H plus कंसंट्रेशन पूछता है, तो ये सब भी आपको आना चाहिए, है कि नहीं। और हमने इसके पहले वाले लेक्चर में, यानी acidic strength lecture 1, acidic strength 1 by SN Singh, आप सर्च करो पा जाओगे आप, वहां बताया था हमने आपको कि आप कैसे pKa Ka compare करोगे। हम डायरेक्ट रिलेशन लिख देते हैं, लिख दे, लिखबे करेंगे। अगर देखना हो कैसे बनता है रिलेशन तो फर्स्ट लेक्चर देख लेना। ठीक, यहाँ पे हम जब डिस्कस किए थे वहां पे, तो मेरे बच्चे यहाँ पे हमने ऐसा कुछ लिखा था, acid की जो स्ट्रेंथ होती है ना, देखो ऐसे acid ki Shakti यानी Acidic strength, यह H plus कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थी। जितना ज्यादा H plus कंसंट्रेशन उतना स्ट्रॉन्ग एसिड। याद आ रहा है कि नहीं? हाँ, और यह जो है पीएच के इनवर्सली थी, क्योंकि जब H plus ज्यादा होगा तो पीएच कम होगा अपने आप। याद आ रहा है ना बेटे? अरे बताया था यार, जो H plus का कंसंट्रेशन होता है ना, ये इसी का तो निगेटिव लॉग बेस 10 पे पीएच होता है, है ना। तो जब H plus ज्यादा होगा तो निगेटिव लॉग करोगे तो वैल्यू कम हो जाएगी, तो पीएच कम आता है। जिसका H plus ज्यादा उसका पीएच कम। याद करो पीएच का एक पीएच स्केल पढ़ाया था हम लोगों ने, पढ़ा था 1 से 14 तक था, 1 टू 14, उसमें 7 पे न्यूट्रल हो गया था, 7 न्यूट्रल, 7 से कम होने पे एसिड था, और जितना ज्यादा कम उतना स्ट्रॉन्ग एसिड था।
और सात के ऊपर बेस था, याद आ रहा है नहीं? यानी पीएच कम होगा तो एसिड की पावर बढ़ जाती है, याद आया कुछ? ठीक है। अब यह तो था इसके लिए, और एक आया था शब्द के ए, के ए के डायरेक्टली था प्रोपोर्शनल, वैसे पी के ए के इन्वर्सली हो जाएगा, पी के ए। ये सभी रिलेशन हम लोगों ने डिस्कस किया है, आप वहां पे फर्स्ट लेक्चर में जाकर देख सकते हैं, ऐसे कुछ था। तो अगर आप एसिड की स्ट्रेंथ कंपेयर करना सीख गए और आएगा क्यों नहीं यार, लेक्चर देख के देखो, भूल नहीं पाओगे, हंड्रेड परसेंट आ जाएगा आपको। यहाँ पे जब एसिड की स्ट्रेंथ कंपेयर कर लोगे ना, तो जिसके पास H plus ज्यादा होगा, स्ट्रॉन्ग एसिड, H plus ज्यादा होगा तो पीएच कम होगा, यानी स्ट्रॉन्ग एसिड तो पीएच कम। ऐसे याद कर लो, जितने P वाले हैं वो इन्वर्सली नीचे हैं, P वाले नीचे, पीने वाले नीचे, नीचे हो जाते हैं ना, तो सब P वाले नीचे, देखो P P इन्वर्सली याद रहेगा, और नॉर्मल वाले ऊपर रहते हैं देखो। हाँ, तो आते हैं इस पे फिर। अगर आपसे इन तीनों का फर्स्ट सेकंड थर्ड का अगर आपसे पूछ दे किसका पी के ए कम होगा, पी के ए यहां पर है, एसिड की स्ट्रेंथ इन्वर्सली है, मतलब जो एसिड होगी स्ट्रांग उसका पी के होगा कम इन्वर्सली, यानी सबसे स्ट्रांग है थर्ड, सबसे वीक है सेकंड, यानी सेकंड का पी के ए सबसे ज्यादा होगा, फिर फर्स्ट का और फिर थर्ड का, ये ऑर्डर होगा पी के ए का, पी के ए का। तो इस सब चीजें हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, कर लोगे आप? हाँ, तो जो भी आए आपको, आपका टारगेट होगा कि आपको एसिड की स्ट्रेंथ कंपेयर करना पहले आ जाए, उसी से ये चारों मिल जाएंगे आपको, चाहे H plus पूछे, चाहे पीएच पूछे, चाहे के पूछे, चाहे पी के पूछे। ठीक, अब आइए हम लोग अलग अलग तरह के ग्रुप लगा के देखते हैं। ऑर्डर शुरू करें, देखिए next, double bond, double bond, double bond, यहां पर OH ये दिया गया आपको, ठीक है, नाम फिनॉल है, इसे पहचानते होंगे आप, आर्थोमिथाइल फिनॉल या इसको आर्थोक्रिसॉल बोला जाता है, आर्थोक्रिसॉल। ये मेटाफिनॉल जानते हो, या अल्कोहल या OH अगर है, या अगर फिनॉल है, OH ग्रुप है, तो इसके रिस्पेक्ट में आर्थो, ये मेटा पैरा है, तो मेटा मिथाइल फिनॉल या इसे आप बोल सकते हैं आप मेटाक्रिसॉल, मेटाक्रिसॉल हो जाएगा। इसके रिस्पेक्ट में क्या है, पैरा पे है, पैरामिथाइल फिनॉल या पैराक्रिसॉल हो जाएगा, ठीक है, ये इसका नाम देखिए। अब हम लोग कंपेयर करते हैं इनकी Acidic strength. तो क्या देखिए यहाँ पे Acidic strength compare करने का तरीका वही सेम चीज, H प्लस लूज करने वाले एसिड होते हैं, जाहिर सी बात है अगर H प्लस लूज करना एसिड की पहचान है तो जो आसानी से H प्लस लूज करेगा वह स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, और आसानी से H प्लस वही लूज करेगा जिसको H प्लस लूज करने से फायदा होगा। फायदा मतलब स्टेबिलिटी। तो हम लोग हमेशा याद रखेंगे H प्लस लूज करना एसिड की पहचान, तो H प्लस के लूज करने से एसिड का एनायन बनेगा, एसिड के एनायन को कंजुगेट बेस बोला जाता है। तो जिस एसिड का एनायन ज्यादा स्टेबल होगा वह एसिड होगी स्ट्रांग। ठीक, तो यहां से हम लोग इस अब सीख सकते हैं कि अगर इनको कंपेयर करना है तो सबसे पहले हम लोग बनाएं क्या, सभी के सभी एसिड्स के एनायन बनाते हैं। जब सभी एसिड के बनाएंगे एनायन, जो ज्यादा स्टेबल एनायन बनाया रहेगा वो होगा स्ट्रॉन्ग एसिड। क्लियर? तो जैसे बेटा H प्लस निकाल दे, मान लो यहां से हम, ये माइनस हो जाएगा, यहां से H प्लस निकाल दे ये माइनस हो जाएगा, यहां से H प्लस निकाल दें ये माइनस हो जाएगा, यहां से H प्लस निकाल दें ये माइनस हो जाएगा। इन चारों के चारों जो एनायंस मिले हैं, अगर आप इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर कर देंगे तो जो इनके एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी आएगी वही इनके एसिड के स्ट्रेंथ का ऑर्डर होगा जिसके पहले कंपाउंड था। तो पहचानिए कौन ज्यादा स्टेबल हो सकता है। ये फिनॉल में देखिए, फिनॉल रिंग तो सब में कॉमन है, रिंग सब में कॉमन है, डिफरेंस क्या है, सी एस थ्री यहाँ लगा हुआ है, सी एस थ्री जब आर्थो पे होता है और पैरा पे होता है, मेसोमेरिक इफेक्ट में पढ़ा था ना, मेसोमेरिक इफेक्ट में जब आर्थो पैरा पे होता है तो इसे आप नाम देते हैं प्लस एम ग्रुप। दरअसल अल्फा एच से हाइपर कंजुगेशन के द्वारा यह इलेक्ट्रॉन पेयर रिंग में भेजता था उस वक्त, कब कब कब, आर्थो और पैरा पे, ठीक है। अगर इसके पास डायरेक्ट सी पर एच होता है तो हाइपर कंजुगेशन से मेसोमेरिक इफेक्ट में पढ़ा है, है ना। तो यह हो गया प्लस एम भी है और प्लस आई भी होता है। यहाँ मेटा पे है, मेटा पे रेजोनेंस होता नहीं है, मेटा पे हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट नहीं पाया गया था, ये प्लस आई केवल होगा। यह पैरा पे है, देखिए आर्थो मेटा पैरा, तो यह क्या होगा, प्लस एम भी होगा और प्लस आई भी होगा। अब पहचानते हैं कौन ज्यादा स्टेबल है, समझो बड़े ध्यान से बेटा। इसमें रिंग, यहां भी रिंग, यहां भी रिंग, रिंग सब में कॉमन है, minus single double, minus single double, ये सब में कॉमन है। रिंग का रेजोनेंस सब में कॉमन है, नया नहीं होने वाला यहाँ पे। डिफरेंस क्या आएगा, देखिए यह plus M plus I plus M, यह प्लस आई या प्लस एम है तो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे, और जब आगे इलेक्ट्रॉन भेजेंगे तो जब आगे इलेक्ट्रॉन जाएंगे बेटा समझो समझो ध्यान से, यह अगर आगे इलेक्ट्रॉन भेजेगा ऐसे तो इस पे ऑलरेडी माइनस है, माइनस का मतलब यहाँ ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, ये भी देना शुरू कर देंगे तो यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी, जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी तो स्टेबिलिटी इसकी घट जाएगी। क्या पढ़े हो, जहां पे चार्ज का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है उसकी स्टेबिलिटी कम होती है, तो इन तीनों की स्टेबिलिटी इससे कम होगी, यानी इन चारों में से फर्स्ट सबसे स्टेबल है, यानी फिनॉल सबसे स्टेबल हो गया एनायन, ये वाला फिनॉक्साइड। ठीक, अब क्या है इन समूह में कौन ज्यादा स्टेबल हुआ तीनों में? ये तो समझ गए ना। हाँ, अब इनमें पहचानते हैं, प्लस एम है, यहाँ प्लस एम है, यहाँ केवल प्लस आई है। और आप जानते हो कि मेसोमेरिक इफेक्ट इंडक्टिव इफेक्ट पे डोमिनेट करता है, ठीक। तो यहाँ मेसोमेरिक है, यहाँ मेसोमेरिक है, मेसोमेरिक का डोमिनेट करेगा, इसका मतलब यह है कि इसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दिए जाएंगे और यहाँ भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दिए जाएंगे। यहाँ पे केवल आई है, कमजोर पड़ जाएगा, तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देने वाले हो गए कौन, सेकंड और फोर्थ वाले। ज़्यादा ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देंगे, देखो ये भी इलेक्ट्रॉन ज़्यादा मात्रा में देगा, जब ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देंगे प्लस एम से तो यहाँ इलेक्ट्रॉन पहुंचेगा, तो माइनस की मात्रा, माइनस का मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा। ऑलरेडी माइनस है ना, माइनस का मतलब ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, और ज़्यादा माइनस बढ़ जाएगा, स्टेबिलिटी से घट जाएगी, है कि नहीं। यहाँ भी दे रहा है, दोनों के प्लस एम बराबर है, क्योंकि मेसोमेरिक पे डिस्टेंस का असर नहीं पड़ता, पढ़े थे आप mesomeric effect by SN Singh, देख सकते हो पूरा आप। मेसोमेरिक इफेक्ट डिस्टेंस से प्रभावित नहीं होता है, ठीक। दोनों के प्लस एम बराबर हो जाएंगे, तो कहां पर आओगे फिर, आई पे आ जाना, आई, आई इफेक्ट। और इंडक्टिव इफेक्ट पे डिस्टेंस का असर पड़ता है, दूर की वस्तु कम दिखाई देती है, पास की वस्तु अच्छे से दिखाई देती है, तो आई पे असर पड़ा कि नहीं, हाँ याद रखना, ऐसे ही माना गया है थोड़ा सा पहचानने के लिए बस, ठीक है। इंडक्टिव इफेक्ट पे डिस्टेंस का असर पड़ता है, दूर होने पे अच्छे से दिखता नहीं है, पास होने पे दिखता है अच्छे से, है ना। इसका मतलब देखो यहाँ जस्ट बगल में है, आर्थो पे है, यहाँ दूर है, तो दोनों के प्लस आई में डिफरेंस आ गया। ये थोड़ा दूर से दे रहा है आई, ये कमजोर हो जाएगा, ये बगल से दे रहा है थोड़ा ज़्यादा प्लस आई होगा, है कि नहीं, तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दे देगा ये, इसकी स्टेबिलिटी सबसे कम, ये थोड़ा कम देगा तो ये कम ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। अब इन तीनों की बात करें, ये प्लस एम दे रहा है, ये प्लस एम दे रहा, प्लस एम ज़्यादा देंगे, इसे प्लस एम था ही नहीं है, केवल आई दे रहा था, तो थोड़ा कम देगा इन दोनों की तुलना में, इसके इसकी तुलना में। तो सेकंड थर्ड वाला, मतलब ये फर्स्ट होता अगर, ये सेकंड होता, ये थर्ड होता, ये फोर होता, तो थर्ड वाला ज़्यादा स्टेबल होता। हम सेकंड और फोर्थ की बात कर रहे थे तो प्लस एम बराबर हो गए थे, आई का डिफरेंस था, जस्ट बगल में ज़्यादा आई से इलेक्ट्रॉन देगा, दूर है तो आई कमजोर तो कम इलेक्ट्रॉन देगा, तो उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं बढ़ पाएगा फोर्थ वाला। फिर सेकंड वाला, ये है स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी ऑफ एनायन, ठीक है, स्टेबिलिटी ऑफ एनायन। तो जिसका एनायन ज्यादा स्टेबल हुआ स्ट्रॉन्ग एसिड, मतलब पहला वाला स्ट्रॉन्ग एसिड, फिर ए, फिर ए, फिर थर्ड, यानी अगर सभी के एच वाले फॉर्म तो एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी हो गई है। अगर सभी यहाँ पे एच लिखे होते आप, जैसे यहाँ पे देखो एच हो गया, यहाँ पर एच और यहाँ पर एच। अब आपसे पूछता कौन स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो इसी एनायन के आधार पे फर्स्ट हो जाता, फिर थर्ड हो जाता, फिर फोर हो जाता और फिर सेकेंड। ये होता है इनके Acidic strength का ऑर्डर, Acidic strength. तो आपको एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ही कंपेयर करना है, उसको पहचान लेंगे तो स्टेबिलिटी आप आसानी से कर जाओगे। कोई डाउट नहीं किसी को, कर लेंगे। अब आपसे अगर पूछता बेटा कि इनके पी के ए का ऑर्डर क्या होगा, पी के ए, तो मैंने आपसे बताया था, आपको याद होगा तो ऐसे लिखा था, आपको याद हो तो Acidic strength जो होता है H प्लस के कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, याद आ रहा है नहीं, पढ़े थे आप लोग। और यह जो होता है पीएच के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था, के ए के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, पी के ए के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था, ये सब पढ़ चुके हो आप लोग, याद आ रहा है नहीं। तो वहां पे जो है अगर आप एसिड की स्ट्रेंथ कंपेयर कर लिए तो आपसे कुछ भी पूछे, अगर H प्लस का कंसंट्रेशन पूछे तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, उसके पास H प्लस ज्यादा होगा, पीएच कम होगा, Ka ज्यादा होगा और pKa कम होगा। यानी अगर आपसे पूछा जाए इन चारों एसिड्स में सबसे कम pKa किसका होगा, pKa पूछा गया है, जो एसिड होगी स्ट्रांग उसका pKa देखिए इन्वर्सली है, P वाले इन्वर्सली होते हैं, देखिए P वाले इन्वर्सली है तो उसका pKa कम होगा। सबसे स्ट्रांग एसिड फर्स्ट है, इसका pKa सबसे कम होगा। समझ गए? बहुत आता है, कर लीजिएगा। ठीक, आइए एक और देखते हैं नेक्स्ट, थ्री सी एच थ्री। ठीक है, लीजिए को फिनॉल भी कर लेते हैं, एक नंबर पांचवा नंबर भी लेते हैं। दिया गया हो डबल बॉन्ड, यहाँ पे ले लिया गया हो ओ एच, चलो फिनॉल है, फिनॉल टर्सरी ब्यूटाइल फिनॉल। देखिए क्या है, कुल कार्बन फोर है, जिस कार्बन से कनेक्ट हो कार्बन टर्सरी है, इसके according tertiary butyl phenol, secondary propyl phenol, ethyl phenol और मिथाइल फिनॉल ऐसे है। वो भी क्या सब पैरा पे है, para tertiary butyl phenol, para secondary propyl phenol, para ethyl phenol, para methyl phenol, cresol भी है पैरा यही। अब इनकी Acidic strength करना है कंपेयर, ये पांच तरह के फिनॉल के हैं, Substituted Phenol हैं। आपको करना है कंपेयर इनकी Acidic strength. क्या करोगे आप? फिर वही सेम तरीका, H प्लस लूज करने वाले एसिड होंगे, जो H प्लस आसानी से लूज करेगा वो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। आसानी से H प्लस वही लूज करेगा जिसको H प्लस के लूज करने से फायदा होगा, फायदा मतलब स्टेबिलिटी। हाँ, H प्लस लूज करने वाला एसिड और एसिड का एनायन बनेगा तब, और जिस एसिड का एनायन ज्यादा स्टेबल वो एसिड होगी स्ट्रॉन्ग। ठीक, तो देखते हैं यहाँ पे ये चारों के एनायंस बनाते हैं पहले हम लोग, तब तो कंपेयर करेंगे। जो भी एनायन बनेंगे उनके एनायन की स्टेबिलिटी डिसाइड करेगी इनकी Acidic strength. आइए देखते हैं पहचान के हम लोग। जैसे बेटा यहाँ से H प्लस निकाल दिए तो माइनस आ जाएगा, यहाँ से निकाल दिए H प्लस यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ से निकाल दिए H प्लस यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ से निकाल दिए H प्लस यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ से निकाल दो तो क्यों छोड़ोगे इसको। इन चारों की, इन पांचों की स्टेबिलिटी कंपेयर कर दो बस। पांचों एसिड के एनायन हो चुके हैं, इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर कर दीजिए, आ जाएगी acid ki Shakti. ठीक, तो किया जाए क्या? अरे रेडी कर लेंगे? पहले खुद ट्राई करिए, थोड़ा वीडियो को पॉज करें, दो चार दस सेकंड सोचें, अगर कर लेंगे तो ठीक, और नहीं तो फिर आंसर मैच कराएं, मिलके सोचते हैं हम लोग ना। आइए देखिए, बोलो शुक्र करोगे भाई, हम करते हैं। देखो हाँ, सब देखो बेटा, सबके पैरा पे है, और जानते हो आर्थो पैरा पे मेजो मेसोमेरिक इफेक्ट होता है। ये आर्थो है, मेटा है, पैरा, आर्थो है, आर्थो कुछ है ही नहीं किसी में, बट पैरा पे सी एस थ्री है। तो इसके रिस्पेक्ट में देखिए यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्डेड कार्बन है, इसके रिस्पेक्ट में alpha position, alpha carbon, alpha carbon पर एच, अल्फा एच, हाइपर कंजुगेशन शो करने के काबिल है, यानी कि ये हो जाएगा प्लस एम, प्लस एम है तो ये प्लस आई भी होगा। सभी के सभी single bonded alkyl group plus I भी होते हैं, जानते हो आप लोग। इसके पास दो अल्फा एच है, ये भी प्लस आई होगा, प्लस एम तो होगा ही, ये भी प्लस आई भी होगा, एल्किल है तो। इसके पास ये एक एच है, ये अल्फा कार्बन, एक एच एक अल्फा एच, तो प्लस एम भी होगा, प्लस आई भी होगा। हम्म हम्म इसके पास देखिए एच नहीं है, देखिए सी केवल है, कार्बन के देखिए सी सी सी, यहाँ सी पे एच नहीं है, अल्फा एच नहीं यहाँ पर है, ये प्लस एम नहीं होगा, लेकिन प्लस आई तो होगा ही, प्लस एम नहीं हो सकता इसके पास अल्फा एच नहीं है, और यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, है कि नहीं? हाँ देखो स्टेबिलिटी पहचानते हैं। इन चारों में एक खास बात क्या है कि इसमें भाई plus I plus I plus I plus I plus M भी है तीन जगहों पे, ये कम से कम सभी इलेक्ट्रॉन देने वाले हैं। बोलो ये क्या आगे की तरफ इलेक्ट्रॉन भेजेंगे, जब आगे इलेक्ट्रॉन भेजेंगे तो देखो इलेक्ट्रॉन भेजने का मतलब भाई यहाँ माइनस पहले से है, माइनस पहले से है और यह और ज्यादा इलेक्ट्रॉन भेजेंगे तो माइनस के पास, भाई इलेक्ट्रॉन पे चार्ज माइनस होता है ना, माइनस के पास माइनस जाएगा, चार्ज और बढ़ जाएगा। चार्ज का मैग्नीट्यूड जब बढ़ता है तो स्टेबिलिटी घट जाती है, इंडक्टिव इफेक्ट ऐसा कहता है, ठीक है। तो स्टेबिलिटी घट रही है, सब में इलेक्ट्रॉन देने वाले हैं। अच्छा रेजोनेंस सोच रहे हो क्या? रेजोनेंस सब में कॉमन है, देखो minus single double minus single single double minus single double है, तो रेजोनेंस सब में कॉमन है, उतना तो छोड़ दो, रिंग वाला रेजोनेंस सब में बराबर है, है कि नहीं? तो यहाँ इलेक्ट्रॉन देने वाला, यहाँ इलेक्ट्रॉन देने वाला, यहाँ electron plus I plus M, यहाँ इलेक्ट्रॉन देने वाला, यहाँ पे कोई बाहरी इलेक्ट्रॉन देने वाला नहीं है। जितना चार्ज यहाँ पे चार्ज सबसे कम होगा, और जहाँ चार्ज सबसे कम वहाँ स्टेबिलिटी सबसे अधिक, यानी कि फोर्थ नहीं फिफ्थ वाले की स्टेबिलिटी सबसे अधिक है, फिफ्थ वाले की स्टेबिलिटी सबसे अधिक है। कोई डाउट है? अब देखो बेटा शुरू के चार पे आते हैं, ये समझ गए होगे? हाँ, अब शुरू के चार पे आते हैं। यहां भी इलेक्ट्रॉन देने वाला, यहां भी इलेक्ट्रॉन देने वाला, यहां भी इलेक्ट्रॉन देने वाला, यहां भी इलेक्ट्रॉन देने वाला। अब कौन ज्यादा देगा कौन कम देगा पहचानना है, है ना, कौन ज्यादा देगा कौन कम देगा इसको पहचानते हैं। देखो ध्यान से, अब इस पे आते हैं, ये प्लस एम है, प्लस एम है, प्लस एम है। प्लस एम का मतलब ज्यादा इलेक्ट्रॉन देने वाले, मेसोमेरिक प्लस एम, एम का मतलब मेसोमेरिक, प्लस एम का मतलब प्लस मेसोमेरिक, यानी कि ज्यादा इलेक्ट्रॉन देने वाले, और मेसोमेरिक इफेक्ट इंडक्टिव पे डोमिनेट करता है, यानी एम जो है आई पे डोमिनेट करता है, एक्सेप्ट हेलोजन। हेलोजनों में ऐसा इसका उल्टा होता है, हेलोजन आएगा देखा जाएगा। खैर यहाँ पे आते हैं अभी, एम आई पे डोमिनेट करेगा, जिसके पास एम है वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन देंगे, ज्यादा इलेक्ट्रॉन देंगे तो चार्ज बढ़ जाएगा, चार्ज बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी घटेगी, यानी फर्स्ट सेकेंड थर्ड कम स्टेबल होंगे फोर्थ वाले से, क्योंकि फोर्थ वाले में केवल प्लस आई है, एम है ही नहीं यहाँ पर, ये भी इलेक्ट्रॉन देगा बट थोड़ा कम देगा, तो उतना ज्यादा चार्ज नहीं बढ़ पाएगा, यानी कि फोर्थ वाला आ जाएगा। ठीक, अब बचे शुरू के तीन, plus M plus M plus M, तीनों के प्लस एम में डिफरेंस है। बोलो क्या, यहाँ तीन अल्फा एच है भाई, डबल बॉन्डेड कार्बन अगर मेन हो गया तो अल्फा कार्बन अल्फा कार्बन तीन एच, तीन एच से हाइपर कंजुगेशन नहीं प्लस एम शो करेगा। इस कार्बन पर दो एच है केवल, दो एच से प्लस एम शो करेगा, इसके पास एक ही एच है, एक एम से प्लस एम शो करेगा, एक एच से प्लस एम शो करेगा, तो ज्यादा प्लस एम कहाँ पे है, यहाँ पे, ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन दे देंगे इनकी तुलना में, ये देंगे ज्यादा इनकी तुलना में। जब कम इलेक्ट्रॉन कहाँ दिए जाएंगे, यहाँ पे, ये कम दिए जाएंगे तो चार्ज उतना ज्यादा नहीं बढ़ पाएगा, इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा रहेगी, तब सबसे कम स्टेबिलिटी ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, तो थर्ड सेकेंड फर्स्ट, यानी थर्ड सेकंड, फर्स्ट। ये है स्टेबिलिटी का ऑर्डर, स्टेबिलिटी ऑर्डर। अगर ये स्टेबिलिटी ऑर्डर है, यही हो गए इनके Acidic strength का ऑर्डर, क्योंकि जिस एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ज्यादा वह एसिड ज्यादा अधिक स्ट्रांग होती है। समझ गए होंगे आप लोग। और जब एसिड की स्ट्रेंथ कंपेयर कर लोगे तो H plus पूछे, चाहे पीएच पूछे, चाहे पीके पूछे, के पूछे, कंपेयर कर लोगे आप, है कि नहीं? देख लीजिए ऑर्डर कर लोगे। थोड़ा चेंज करते हैं, आइए अब हम लोग इनकी Acidic strength करते हैं कंपेयर। ये सभी अलग अलग तरह के फिनॉल हैं, ठीक। जरा पहले खुद से करें, ले सकते हैं आप दो चार दस सेकेंड, जरा सोचिए, वीडियो को पॉज करें, कुछ टाइम दें, कर लेते हैं तो बढ़िया, नहीं कर पाते हैं सीखिए, आइए मिलकर डिस्कस किया जाए। तैयार हो? अरे बोलो, कुछ लिखो, बोलो, नहीं करोगे तो देखिए ऐसे हम करते हैं, तरीका वही सेम सेम। आपको एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी कम करना है, कंपेयर करना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री खास बात यही बहुत अच्छा पहचान करना होता है। जिस एसिड का एनायन ज्यादा स्टेबल वह स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो आप सभी के एनायन बना दीजिए पहले, कितना आसान तरीका है, सभी के एनायन बना दो, H plus अलग कर दो पहले, और जो भी एनायन मिले उनकी स्टेबिलिटी कंपेयर कर दीजिए, समझे कि नहीं? उनकी स्टेबिलिटी कंपेयर कर दीजिए, हो जाएगा आपका, ठीक। आइए देखते हैं, जैसे यहां से H plus निकाला आपने पहले, ये माइनस हो गया, यहां से H plus निकाला आपने, ये माइनस हो गया, यहां से H plus निकाला आपने, ये माइनस हो गया, यहां से निकाला H plus, ये माइनस हो गया, यहां से निकाला आपने H plus, ये माइनस हो गया। इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं, कर लोगे क्या? अच्छा बताओ, यह प्लस एम होगा कि नहीं होगा? ये आर्थो है, ये मेटा है, पैरा, मेटा पे रेजोनेंस नहीं होता, मेसोमेरिक इफेक्ट भी नहीं होता, ये प्लस एम तो होगा नहीं, चाहे भले इसके पास एच हो, यहाँ पे केवल ये प्लस आई होगा तब, ठीक, ये भी प्लस आई होगा, प्लस एम तो हो नहीं सकता क्योंकि मेटा पे है, मेटा पे भी है, ये भी केवल प्लस आई होगा, ये भी मेटा पे भी केवल प्लस आई होगा, जिसके पास एच ही नहीं है, केवल प्लस आई हो गए तीनों चारों। अब स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं, ये वाला फोर्थ वाला, फिफ्थ वाला है, तो आइए हम लोग जो है अब कंपेयर करते हैं इनकी क्या स्टेबिलिटी। जरा पहचानो, minus charge, minus charge, minus charge, minus charge, minus charge, सब पे माइनस आ चुका है, मतलब सब के सब एसिड के एनायन के रूप में है। स्टेबिलिटी पहचाना टारगेट हमारा है, और जानते हो जहां पे चार्ज का मैग्नीट्यूड कम होता है उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। तो सब प्लस आई है, प्लस आई का तो प्लस आई का मतलब इलेक्ट्रॉन देने वाला। एक खास बात, इसमें कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन देने वाला नहीं है, कोई प्लस आई नहीं है। रिंग सब में कॉमन है, रिंग का रेजोनेंस बराबर है, minus single double, minus single double, वैसे यहां भी है माइनस सिंगल डबल, रिंग का रेजोनेंस बराबर है, कोई मतलब नहीं।
है ना। तो अंतर प्लस आई पे देखिए, प्लस आई मतलब इलेक्ट्रॉन देने वाला, यह आगे इलेक्ट्रॉन भेजेगा, जब आगे इलेक्ट्रॉन भेजेगा तो यहाँ चार्ज की मात्रा बढ़ जाएगी, चार्ज की मात्रा बढ़ जाए तो स्टेबिलिटी से घट जाएगी, यहाँ स्टेबिलिटी घटेगी, यहाँ देने वाला थोड़ा बड़ा हो गया और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, यहाँ और ज़्यादा प्लस आई, जब यार कार्बन सिंगल बॉन्डेड ही प्लस आई है, जितना ज़्यादा कार्बन उतना अधिक प्लस आई, यह और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, यहाँ तो और बड़ा है और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, मतलब स्टेबिलिटी घटती जा रही है, यहाँ पे कोई बाहर नहीं है, इसका मतलब फिफ्थ वाला सबसे स्टेबल होगा। ठीक, अब यहाँ पे थोड़ा कम इलेक्ट्रॉन दे रहा है या चार्ज थोड़ा कम बढ़ेगा तो फर्स्ट वाला, यहाँ पे देने वाला थोड़ा बढ़ गया तो इसकी स्टेबिलिटी थोड़ी इससे कम होगी, लेकिन इससे तो ज्यादा होगी ना, ज्यादा इलेक्ट्रॉन देने वाला देखो ज्यादा इलेक्ट्रॉन दे देगा, चार्ज बढ़ जाएगा, स्टेबिलिटी घट जाएगी, थोड़ा कम दे रहा है तो स्टेबिलिटी यहाँ भी घटेगी, लेकिन इससे कम बट इससे अधिक स्टेबल हो जाएगा। ठीक, सेकेंड, फिर थर्ड, फिर हो जाएगा फोर। ये है stability of anion, stability of anion. यही ऑर्डर हो जाएगा इनके एसिड के स्ट्रेंथ का भी। कोई डाउट तो नहीं कर लोगे आप? तो जो भी आप देखिएगा जब एल्किल सब्स्टिट्यूट रहे तो वहां पर आपको रुक के थोड़ा देखना होगा कि वह प्लस एम कहाँ कहाँ पे है और प्लस आई कहाँ कहाँ पे है, उसके बाद आप इसे कंपेयर कर सकते हो। ठीक, आइए हम लोग जो है डाईहाइड्रोक्सीफिनॉल की Acidic strength compare करते हैं। स्ट्रक्चर आपके सामने बना हुआ है, देखिए ये क्या है, वन टू डाईहाइड्रोक्सी बेंजीन, या इसका एक नाम जो फेमस नाम है इसे कैटेकॉल के नाम से जाना जाता है, कैटेकॉल। देखिए यह क्या one two three one three dihydroxy benzene है, इसे एक्चुअल में बोला जाता है रिसॉर्सिनॉल, ये है रिसॉर्सिनॉल। देखिए यह वन टू थ्री फोर है, वन फोर डाईहाइड्रोक्सी बेंजीन, ये है एक्चुअल में क्विनॉल, ठीक है, क्विनॉल। इसको एक नाम और दिया गया है, इसे हाइड्रोक्विनोन बोलते हैं, हाइड्रोक्विनोन। अब इन तीनों की Acidic strength compare करते हैं। तरीका आपको पता है ही है, H plus निकालने वाले एसिड होते हैं और H plus निकाल के बनते हैं क्या एसिड के एनायन, है ना। तो बताया था हमने आपको H plus लूज करने वाले एसिड होते हैं, ठीक है। अगर जरा ध्यान सोचिए, अगर H plus लूज करना एसिड की पहचान है तो जो भी कंपाउंड आसानी से H plus निकालेगा वह होगा स्ट्रांग एसिड, और आसानी से H plus वही निकालेगा जिसको निकालने से फायदा होगा, फायदा मतलब उसके एनायन की स्टेबिलिटी। तो जब भी आपको एसिड की स्ट्रेंथ पहचानना हो तो सबसे पहले शुरू करें आप लोग एसिड का जो एनायन बनता है, देखिए H plus के निकालने के बाद जो एनायन बनता है, एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी कंपेयर करना, तो आप एसिड की स्ट्रेंथ पहचानने के करीब पहुंच जाओगे।
ठीक, तो आइए देखते हैं, पहले कंपेयर कर लेते हैं। तो सभी में से पहले एक एक एच निकालते हैं हम लोग। जैसे अगर बेटा इसमें से मान लो आप H प्लस निकाल दिए तो ये बन जाएगा माइनस, यहाँ पर यहाँ से निकाल देते हो H प्लस, ये बन जाएगा माइनस, H प्लस निकाल दिए यहाँ से बन जाएगा माइनस। सभी हो गए एनायन, एसिड के एनायन। अब हम लोग इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर करेंगे और स्टेबिलिटी कंपेयर करने के लिए आपने पढ़ा था, देखिए लोन पेयर वाला है, ये इसके रिस्पेक्ट में आर्थो पे है, लोन पेयर वाला आर्थो पे है तो plus M mesomeric effect show करेगा, प्लस एम इफेक्ट शो करेगा, इंडक्टिव से माइनस आई होगा। ये मेटा पे है, लोन पेयर तो है इसके बाद, यह देखिए आर्थो मेटा, मेटा पे रेजोनेंस नहीं होता। अब mesomeric effect by SN Singh आप देख सकते हो, वहां पर अच्छे से पढ़ाया हमने आपको। यह केवल माइनस आई होगा, ये केवल माइनस आई होगा, मेटा पे मेसोमेरिक इफेक्ट नहीं होता। ये देखिए यहाँ पे लोन पेयर पैरा पे है, आर्थो मेटा पैरा, पैरा पे रेजोनेंस होता है तो ये प्लस एम होगा एंड इंडक्टिव से माइनस आई होगा। अब हम लोग इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं। जब आप इसकी स्टेबिलिटी कंपेयर करोगे, यह प्लस एम से इलेक्ट्रॉन आगे रिलीज करेगा और यह माइनस चार्ज पहले से है, और यह और ज्यादा इलेक्ट्रॉन आगे देना शुरू कर दे, यह और ज्यादा माइनस पहुंच जाएगा, इलेक्ट्रॉनों का कलेक्शन ओ पे माइनस चार्ज बढ़ जाएगा, स्टेबिलिटी घट जाएगी। और आप जानते हो, देखिए क्योंकि जानते हो जहां पे चार्ज का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है उसकी स्टेबिलिटी कम होती है, तो इसकी वजह से यहाँ पे चार्ज का मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है तो स्टेबिलिटी घट जाएगी। यहाँ भी देने वाला है, चार्ज का मैग्नीट्यूड यहाँ बढ़ेगा, स्टेबिलिटी घट जाएगी, है ना। जबकि यहाँ पर केवल माइनस आई है, ये भी इलेक्ट्रॉन देने वाला है, यहाँ भी चार्ज बढ़ेगा, स्टेबिलिटी घटेगी। यहाँ पे केवल माइनस आई, माइनस आई का मतलब इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ विड्रा करेगा, विड्रा करेगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घटेगी, यहाँ पे इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। यानी रिसोर्सिनॉल की स्टेबिलिटी सबसे अधिक है, ठीक है। रिसोर्सिनॉल ही नंबर लिखते हैं ना, तो यहाँ सेकंड वाले की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा है इसकी। अब बचे फर्स्ट और थर्ड, यह अगर फर्स्ट हो जाता, यह होता सेकंड, ये होता थर्ड, तो सेकंड वाला सबसे स्टेबल हो गया एनायन इसका। अब बचा फर्स्ट और थर्ड, अब यहाँ भी प्लस एम, यहाँ भी प्लस एम। मेसोमेरिक इफेक्ट पे डिस्टेंस का असर नहीं पड़ता, तो चाहे आर्थो से चाहे पैरा से कहीं से वर्क करे, मेसोमेरिक पे डिस्टेंस का असर पड़ता नहीं है, तो कहीं से भी इलेक्ट्रॉन दे, चाहे आर्थो से चाहे पैरा से, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ये भी माइनस आई है, ये भी माइनस आई है, और इंडक्टिव इफेक्ट पे डिस्टेंस का असर पड़ता है, पढ़ा था आपने। दूर की वस्तु होगी तो अच्छे से आपको दिखाई नहीं देगी, तो आई पावर घट जाएगी आपकी, पास होगा तो आपको अच्छे से दिखाई देगा, है ना, तो आई पावर बेहतर वर्क करेगी आपकी। याद रखना, इस आई से कंपेयर कर लेते हैं, दूरी बढ़ने पे आई पावर घटती है और दूरी घटने पर आई पावर बढ़ती है। तो यहाँ दूरी बेटा ज़्यादा दिखी इसकी तुलना में, यहाँ दूरी कम है, ये माइनस आई से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करेगा, प्लस एम दोनों के बराबर हो गए। हम आई से कंपेयर करते हैं, माइनस आई से इलेक्ट्रॉन विड्रा करेगा, यहाँ इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, इलेक्ट्रॉनों की कमी से निगेटिव चार्ज घट जाएगा, और चार्ज का मैग्नीट्यूड घटेगा, स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, यानी कि कैटेकॉल यानी फर्स्ट वाला ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा एज कंपेयर टू थर्ड। ये तो है stability of anion, stability of anion, ठीक। ये बेटा ध्यान देना, स्टेबिलिटी अगर एनायन पूछा तो ऐसे हो जाएगा। अब आपसे पूछा गया इसमें acid ki Shakti, जरा ध्यान देना बेटा, जैसे यह एसिड के रूप में क्या था, यहाँ पे H था, यहाँ पर H था, यहाँ पर H था, तब तो यह ना इसकी कंपेयर करना था हम लोगों को। तो इस बेसिस पे अगर जो लॉजिक हम लोग यूज करते हैं शुरू से, जिस एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, ज्यादा Acidic strength, तो इस बेसिस पे क्या होना चाहिए, जरा सोचो ध्यान से। सेकंड पे कौन है, रिसोर्सिनॉल होना चाहिए, रिसोर्सिनॉल की एसिडिक पावर सबसे अधिक है, तो ठीक है इसकी। अब फर्स्ट और सेकंड में इसके अकॉर्डिंग क्या है, फर्स्ट वाले की एसिडिक पावर थर्ड से अधिक होनी चाहिए, मतलब कैटेकॉल की एसिडिक पावर क्विनॉल से ज्यादा होनी चाहिए। बट पाया गया है इसका उल्टा, कैटेकॉल क्विनॉल से कम एसिडिक होता है। वजह क्या है, देखिए जैसे यह OH दिया गया है ना, ये जो OH देख रहे हो आप, यह OH दिखा ऐसे बना दिया जाएगा, जो यहाँ पे O है ठीक है ऐसे, तो इनके बीच में यहाँ पे एक्चुअली जो है ठीक है ऐसे यहाँ पे ये हो जाती है, यहाँ पे इंट्रा मॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग, यहाँ क्या हो जाती है, इंट्रा मॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग हो जाती है, ठीक है। तो इस वजह से जब यह एच एच बॉन्डिंग में चला जाता है तो इसके निकलने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं, थोड़े से कम हो जाते हैं। इस वजह से कैटेकॉल क्विनॉल से कम एसिडिक हो जाता है, ठीक। तो क्विनॉल इससे थोड़ा ज्यादा एसिडिक हो जाता है, क्विनॉल और क्विनॉल, क्विनॉल एंड लास्ट में आता है कैटेकॉल। यह आपको याद रखना है, ये है Acidic strength का ऑर्डर, ठीक है, Acidic strength का ऑर्डर है। रिसोर्सिनॉल सबसे स्ट्रांग एसिड है, क्विनॉल, उसके बाद कैटेकॉल, ठीक। अब इसमें एक नाम और अगर जोड़ दिया जाए फिनॉल का, जैसे देखिए ये फिनॉल है, फिनॉल को अगर इसमें जोड़ दिया जाए ऐसे OH, तो इन तीनों की तुलना में फिनॉल ज्यादा एसिडिक हो या कम एसिडिक होगा? जरा सोचो बेटा, H plus की वजह से Acidic strength आती है, इनके पास भी दो OH, यहाँ भी दो OH, यहाँ भी दो OH, तो वैसे भी अगर दोनों O, दोनों OH से H देना शुरू कर दें लोग, तो इसके पास एक ही OH है, इन तीनों के पास H plus का कंसंट्रेशन इनसे ज़्यादा आ जाएगा, और जिसके पास H plus का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है उसकी Acidic strength ज़्यादा होती है। इस वजह से ये तीनों यानी कि रिसोर्सिनॉल, क्विनॉल और कैटेकॉल, ये तीनों फिनॉल से अधिक एसिडिक होते हैं। इस वजह से अगर ऐसा होता है तो फिनॉल को आप लास्ट में रख देना, फिनॉल इन चारों में सबसे कम एसिडिक होगा।
चारों में फिनॉल सबसे कम एसिडिक होगा क्योंकि इसके पास H प्लस का कंसंट्रेशन कम होता है। ठीक, अगर आपने Acidic strength बना लिया है तो अगर आपसे पूछ दिया pKa का ऑर्डर क्या होगा, पी सबसे कम किसका होगा pKa, तो pKa जो है Acidic strength के इन्वर्सली होता है। तो जो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होगा उसके pKa सबसे कम, सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड रिसोर्सिनॉल है इसका pKa सबसे कम होगा। ऐसे पहचान लेंगे, कर लेंगे, कोई डाउट है? अब आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट। देखिए इन केस ऑफ नाइट्रोफिनॉल, तो यहाँ पे कंपेयर करते हैं, जैसे सबसे पहले दिया गया क्वेश्चन ग्रुप में करते हैं ना, ठीक हम लोग, तो आपसे जैसे दिया गया एक सबसे पहले फिनॉल डबल बॉन्ड, यहाँ पे दिया गया हो OH आर्थोनाइट्रोफिनॉल, ये दिया गया हो, या पहले केवल फिनॉल ले लेते हैं, ठीक है, केवल फिनॉल फर्स्ट हो गया, सेकंड इसमें double bond double bond double bond, यहाँ पे OH हो और आर्थो पे लगाते हैं NO2, आर्थोनाइट्रोफिनॉल हो गया। थर्ड अब के लिए लेते हैं metanitrophenol, double bond double bond double bond, बहुत ज़्यादा पूछता है, यहाँ पे OH यहाँ पे NO2 अब की बार हो, और फोर्थ नंबर पे जो है पैरानाइट्रोफिनॉल हो, डबल बॉन्ड यहाँ डबल बॉन्ड यहाँ डबल बॉन्ड यहाँ, यहाँ पर OH हो और यहाँ पे NO2। इन चारों की Acidic strength नाम पहचान पहचान गए होंगे, फिनॉल, आर्थोनाइट्रोफिनॉल, ये मेटानाइट्रोफिनॉल, पैरानाइट्रोफिनॉल, इन चारों की Acidic strength compare करते हैं। किया जाए तो ये सबसे पहले तरीका वही होगा, H प्लस निकालेंगे तो बनेगा एसिड का एनायन, और जिसके एसिड का एनायन की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी वह होगा स्ट्रॉन्ग एसिड। ठीक, देख लेते हैं। तो आइए इसको पहचानते हैं हम लोग क्या क्या हो सकता है। तरीका वही है, जैसे यहां से बेटा निकाल लिया आप H प्लस, ये माइनस हो जाएगा, यहां से H प्लस निकाल लिया माइनस हो जाएगा, यहां से निकाल लिया आप H प्लस, ये माइनस हो जाएगा, यहां से निकाल लिया H प्लस, ये माइनस हो जाएगा। अब चारों की स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं, कर लोगे? स्टेबिलिटी कंपेयर करना आता है कि नहीं? देखिए यहाँ पे ये जो NO2 है इसका स्ट्रक्चर रियल में ऐसे होता है, देखिए ऐसे, ये है NO2, सब में ऐसे ही होगा, ठीक। तो ये यहाँ पे देखिए minus single double single double bond, यह NO2 इस O माइनस के साथ रेजोनेंस में है, हेटेरोएटॉमिक पाई बॉन्ड वाला। तो आपने केमिस्ट्री में इसे बोला होगा माइनस एम, याद हो तो आपको। आर्थो पे और पैरा पे मेसोमेरिक इफेक्ट होता है, माइनस एम, और इंडक्टिव भी माइनस होता है NO2। ये मेटा पे है, मेटा पे रेजोनेंस होता नहीं है, तो केवल माइनस आई होगा। ये पैरा पे है तो पैरा पे क्या रेजोनेंस होता है तो माइनस एम भी होगा और माइनस आई भी होगा।
इसी तरह से, ठीक। अब स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं। देखिए माइनस एम और माइनस आई, इन तीनों में क्या है, इन तीनों में माइनस एम और माइनस आई है। तो माइनस एम हो या माइनस आई, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ विड्रा करने वाले हैं। ये सभी लोग इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ऐसे अट्रैक्ट करेंगे, और जब इलेक्ट्रॉन को देखिए इधर से अट्रैक्ट करेंगे, ये सभी इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करने वाले हैं। जब सभी इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करने वाले हैं तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घटेगी। भाई इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होने की वजह से माइनस होता है, ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचना शुरू कर देगा, यह इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाएगी, कमी से निगेटिव चार्ज घट जाएगा, स्टेबिलिटी इसकी बढ़ जाएगी। निगेटिव जहाँ चार्ज कम होगा वहाँ स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, यानी सेकेंड, थर्ड और फोर्थ की स्टेबिलिटी ज़्यादा है फर्स्ट के कंपेयर में, क्योंकि यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा ग्रुप नहीं है। रिंग की बात करते हो क्या आप, तो रिंग तो सब में कॉमन है। देखिए minus single ring double bond, minus single ring है, माइनस यहाँ पे रिंग, माइनस यहाँ रिंग, रिंग सब में कॉमन हो गई है। डिफरेंस केवल NO2 का आ रहा है यहाँ पे, इवन डिफरेंस केवल NO2 का आ रहा है, इसका मतलब है ज़्यादा पावर ज़्यादा स्टेबल तीनों हो गए। भाई जब इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेंगे तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी होगी नहीं होगी, बोलिए। तो जब इलेक्ट्रॉन की कमी तो निगेटिव चार्ज घटेगा, और जहां चार्ज घटता है, चार्ज का मैग्नीट्यूड घटता है, उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। यानी ये तीनों ज़्यादा स्टेबल हो जाएंगे फर्स्ट के कंपेयर में, यानी फर्स्ट वाला सबसे कम स्टेबल, फर्स्ट वाला सबसे कम स्टेबल। छोड़ दिया अभी हम अब सेकेंड, थर्ड और फोर्थ की बात करेंगे। अब इसमें कौन ज़्यादा स्टेबल है, तो देखिए सेकेंड में और फोर्थ में माइनस एम है और इसमें केवल माइनस आई है। तो माइनस एम का मतलब, और मेसोमेरिक जो होता है इंडक्टिव के ऊपर डोमिनेट करता है, ठीक है, mesomeric effect dominates over inductive effect, पढ़ा कि नहीं। तो अगर बेटा मेसोमेरिक इंडक्टिव पे डोमिनेट करता है, जाहिर सी बात है ज़्यादा पावर से इलेक्ट्रॉन को तरफ खींच लेगा। ज़्यादा पावर से अगर आप सोच रहे हो कि मेसोमेरिक क्यों डोमिनेट करता है, तो आप मेसोमेरिक इफेक्ट पढ़ लीजिए, उसमें मैंने बहुत शानदार तरीके से बताया आपको क्यों ऐसा होता है, ठीक है। केवल हेलोजन ऐसे हैं, हेलोजन आएंगे वहां पे मेसोमेरिक इंडक्टिव से कमजोर पड़ता है, उसका भी कारण वही बताया हमने। खैर यहाँ पे मेसोमेरिक आई पे डोमिनेट करता है, तो ज्यादा पावर से इलेक्ट्रॉन विड्रा करेगा, यह इलेक्ट्रॉनों की कमी ज्यादा हो जाएगी, चार्ज ज्यादा कम हो जाएगा, स्टेबिलिटी बहुत बढ़ जाएगी। यहाँ माइनस एम है, यहाँ माइनस एम है, यानी ये ज्यादा पावर से इलेक्ट्रॉन को विड्रा कर लेंगे, यानी सेकेंड और फोर्थ की स्टेबिलिटी थर्ड से ज्यादा होगी, ठीक है। तो सेकेंड और फोर्थ ज्यादा स्टेबल है थर्ड की तुलना में। तो अब क्या होगा, अब सेकेंड और फोर्थ में कौन ज्यादा स्टेबल है, minus M minus M, minus M दो पे डिस्टेंस का असर नहीं पड़ता, ये भी माइनस एम, ये भी माइनस एम, माइनस एम पे डिस्टेंस का असर नहीं पड़ता, तो दोनों के एम बराबर हो गए। जब दोनों के एम बराबर तो आई से कंपेयर कर लेंगे, आई मतलब इंडक्टिव इफेक्ट, और इंडक्टिव पे डिस्टेंस का असर पड़ता है, दूरी ज़्यादा होने पे कम दिखता है, कम अच्छे से नहीं दिखता, दूरी कम होने पे अच्छे से दिखता है। याद करने के लिए हम लोग आई से कंपेयर कर लेते हैं। दूर जाने पर आई पावर घटती है, पास आने पर आई पावर बढ़ती है, अच्छे से वर्क करती है। यहाँ पे दूरी बेटा कम है, देखिए इससे दूरी कम है, यहाँ दूरी ज़्यादा हो गई पैरा पे, तो ज़्यादा पावर से इलेक्ट्रॉन पर तरफ विड्रा करेगा, यहाँ इलेक्ट्रॉनों में कमी ज़्यादा हो जाएगी, इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी सेकेंड वाला ज़्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू फोर, ठीक। और थर्ड वाला स्टेबल होगा, फर्स्ट फर्स्ट सबसे कम स्टेबल बताया था हमने आपको, थर्ड इसके आधार पे या फर्स्ट। ये तो है stability of anion, stability of anion. अब इस बेसिस पे बेटा एक चीज देखिए, अगर आप इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर करें, देखिए जो Acidic strength है इनकी Acidic strength compare करें, इस बेसिस पे सेकंड वाला जो है फोर्थ वाले से ज्यादा एसिडिक होना चाहिए। देखिए सेकंड वाला फोर्थ वाले से ज्यादा स्टेबल हो रहा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज बेटा आप याद रखिएगा, देखिए अब यहाँ से मिटाते हैं, अब आते हैं हम लोग इनके एसिड पे। इनकी एसिड क्या थी अभी, यहाँ पे OH था, यहाँ पर भी OH है, आप जानते ही वैसे सबको ऐसे बना दिया जाएगा, मान लो OH, यहाँ पर भी OH। एक्चुअल में बेटा यहाँ पर जो है देखिए ऐसे समझिए ध्यान से पहले, जो ये OH है आर्थो पे होने की वजह से इनके बीच यह बन जाती है इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ये क्या हो गई, इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है। और जब इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है तो H plus निकल ही नहीं पाएगा, तो एसिडिक पावर थोड़ी सी सी कम हो जाती है। थोड़ी सी कम होने का मतलब ये हो गया कि जब सेकंड में इंट्रा मॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग हो जा रही है तो इसकी एसिडिक पावर थोड़ी सी सी कम हो जाती है। तो जो Acidic strength पाया गया है फोर वाला ज़्यादा स्टेबल हो जाता है, एसिडिक हो जाता है एज कंपेयर टू टू, और थर्ड इसके बाद फर्स्ट। Acidic strength का ऑर्डर बेटा ये पाया गया है Acidic strength का। तो थोड़ा सा आप याद रखिएगा यहाँ पे कि इसकी एसिडिक पावर थोड़ी सी कम हो गई है due to intramolecular hydrogen bonding, intramolecular H bonding, इसकी पावर थोड़ी सी घट गई है। ठीक है, ये इसका आंसर है। कोई डाउट है किसी को? देख लीजिए, नहीं ना? हाँ, एक सवाल और देखते हैं, हम दिखाते हैं आपको एक क्वेश्चन यहाँ देखिए आप लोग। नेक्स्ट थोड़ा चेंज करते हैं केवल।
जैसे एक दिया गया यहाँ पे आपको फिनॉल, डबल बॉन्ड यहाँ रहेगा, डबल बॉन्ड यहाँ, डबल बॉन्ड यहाँ, यहाँ पे रखते हैं हम लोग अगर OH, ठीक, यहाँ पर रखते हैं एक सी एच थ्री, एक सी एच थ्री बेटा यहाँ रखते हैं, और यहाँ रख, यह सी एच थ्री है। ये दो कंपाउंड पूछता है कभी कभी। यहाँ पे एन ओ टू है, एक कंपाउंड देखिए यहाँ पे, ये सिक्स मेंबर रिंग बनाए पहले हम, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ पर होगा ओ एच। अब की सी एच थ्री यहाँ करते हैं और सी एच थ्री यहाँ करते हैं, यहाँ पे करते हैं बेटा हम लोग एन ओ टू, ठीक है। इनकी पूछता है आपसे Acidic strength. देखिए क्या है यहाँ पे, यह one two three four five six, तो टू सिक्स मिथाइल डाई मिथाइल हो गया, या फोर पे नाइट्रो है, फिनॉल है, केवल सी एच थ्री की पोजीशन बदल रही है। अब पहचानना है कि इन दोनों में से कौन ज़्यादा एसिडिक होगा। देखिए पहले थोड़ा सा वीडियो को पॉज करें, थोड़ा समय दें, खुद से पहचानिए ज़्यादा एसिडिक आपके अकॉर्डिंग कौन हो सकता है। आइए हम दिखाते हैं। ठीक, देखो बेटा एसिडिक होने का मतलब बस केवल आप उनके एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी कंपेयर कर देना, एसिडिक की आ जाएगी। थोड़ा सा यूनिक है नाइट्रो वाले, अक्सर पूछते हैं इसीलिए। जैसे देखिए यह एच बॉन्डिंग की वजह से इसकी पावर कम हो गई थी, ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछते हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा इसमें। देखो बेटा हम क्या करेंगे, इसका H प्लस निकालेंगे, ये बन गया इसका एनायन, इसका H प्लस यहाँ से निकालेंगे, ये हो गया इसका एनायन। अब दोनों हो गए एसिड के एनायन, <clears throat> इनकी कंपेयर कर देंगे स्टेबिलिटी, तो ये आ जाएगी acid ki Shakti. ठीक, देखिए सी एस सी दोनों में कॉमन डिस्टेंस का असर है। तो यहाँ देखो ये जो एन ओ टू दिख रहा है आपको, यह एन ओ टू बेटा देखो ऐसे है, एन ओ टू ऐसे होता है, और minus single double single double single double, देखिए एक्चुअल में यहाँ पे माइनस एम की तरह काम करता है और माइनस आई तो है ही है। ठीक, अब ये माइनस एम की पावर से इलेक्ट्रॉन, यहाँ के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ विड्रा करेगा, यह इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी तो निगेटिव चार्ज घटेगा, और जहां पे चार्ज का मैग्नीट्यूड घटता हुआ स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, इसकी स्टेबिलिटी बढ़ रही है। यह एनायन स्टेबलाइज कर रहा है माइनस एम इफेक्ट की वजह से। माइनस एम इफेक्ट की वजह से यह क्या है, देखो minus single double single double single double, यहां तक रेजोनेंस आ रहा है। माइनस एम से इलेक्ट्रॉन विड्रा किया, चार्ज घटा, इसकी स्टेबिलिटी बढ़ गई। जरा बेटा यहाँ देखो, अब यहाँ पे इसके आर्थो पे C S three C S three है। एक्चुअली जो यहाँ पे एन ओ टू आप देख रहे हैं ना, जो एन है, यह एन का प्लेन यहाँ बदल जाता है। जो यह एन देख रहे हो आप, यह एन का प्लेन थोड़ा सा बदल जाता है। कैसे?
यहाँ पे मान लीजिए ओ हो गया और <clears throat> जो आप देख रहे हो ऐसे यहाँ पे यह मान लीजिए कोऑर्डिनेट बॉन्ड अगर है, यहाँ पर ओ हो गया, या ऐसे दिखा सकते हो। ये इसका प्लेन, यह आर्थो इफेक्ट की वजह से क्या है, इसके रिस्पेक्ट में आर्थो पे है, ये हो जाता है आर्थो इफेक्ट बोलिए चाहे स्टेरिक हिंड्रेंस, एक विशेष इधर से भी इधर से भी रिपल्सन की वजह से प्लेन से हट जाता है। और जब प्लेन से हट गया, देखिए परपेंडिकुलर दिखा है, यह थिक मतलब प्लेन के ऊपर, डैश मतलब प्लेन के नीचे हो गया, इसका प्लेन चेंज जाता है NO2 का आर्थो इफेक्ट की वजह से। जब प्लेन चेंज हो गया तो यह माइनस एम रहा नहीं, केवल माइनस आई रह जाएगा। इसका प्लेन बदल गया तो यह माइनस एम नहीं रहा, रेजोनेंस शो नहीं कर सकता। देखिए ये जो minus single minus single double single double single, यह डबल इसके साथ रेजोनेंस शो नहीं करेगा क्योंकि यह प्लेन से हट चुका है। इस वजह से यह माइनस एम नहीं रहा, तो माइनस आई से कोई विड्रा करेगा और माइनस आई जो है, आई जो है एम से कमजोर होता है, ये उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रा नहीं कर पाएगा जितना ए विड्रा करेगा। इस वजह से इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। ऐसे, ठीक है, ऐसे पहचानेंगे। तो मतलब ये हो गया कि यहाँ पे अगर H होता, यहाँ पे H होता तो इसकी Acidic strength ज्यादा रहती। ये है Acidic strength, ऐसे पहचानते हैं। <laughs> कोई डाउट है? तो ये तरीका पहचान करने का, ठीक है। अब एक और खास बात देखिए, यहीं दिखाते हैं आपको हम एक कंपाउंड यहाँ पे, जरा इसको आप लोग केवल देख लीजिए, याद कर लीजिएगा। हम जितने नाइट्रो कंपाउंड नोन है या फिनॉल, फिनॉल के जितने फॉर्म नोन हैं, अगर इसकी बात करें आप तो इसको स्पेशल केस रूप के रूप में याद रखिएगा। जैसे सिक्स मेंबर रिंग बेंजीन बन गई मान लीजिए, यहाँ पे ओ एच, एक एन ओ टू यहाँ पर हो, एक एन ओ टू यहाँ पर हो और एक एन ओ टू अगर यहाँ पे हो। देखिए ये वन है, टू, ये फोर, ये सिक्स, ये टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रो, ठीक है। इसी का नाम है पिक्रिक एसिड, पिक्रिक एसिड इसी बोलते हैं। यह जो है कह सकते हो strongest, strongest acidic character, acidic character among all phenols. जितने फिनॉल्स नोन हैं उनमें सबसे स्ट्रांग एसिडिक होता है पिक्रिक एसिड, 2,4,6 ट्राइनाइट्रोफिनॉल। रीजन देखिए, ये भी माइनस आई माइनस एम भी है, माइनस आई भी होता है, ये भी माइनस एम भी होता है, माइनस आई भी होता है, माइनस एम भी होता है, माइनस आई भी होता है। सोचिए जब एच प्लस के निकलने के बाद जो माइनस आएगा उस माइनस की कितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। Minus M minus M minus M, तीनों माइनस आई भी है, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रा कर लेंगे, या निगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। एच प्लस के निकलने का जो माइनस आएगा वह बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तीन माइनस एम तीन माइनस आई, इस वजह से यह बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। तो याद रखिएगा फिनॉल के जितने रूप हैं यह उनमें सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। याद रख पाएंगे? ठीक, आइए हम लोग जो है अब पढ़ते हैं हेलो फिनॉल। हेलो फिनॉल इसको जब देखते हैं हम लोग, देखिए जैसे दिया गया आपको सिक्स मेंबर रिंग, यहाँ पर ओ OH, ठीक है, यहाँ पे दिया गया आपको सी एल, फर्स्ट कर देते हैं, सेकंड पे दिया गया हो डबल बॉन्ड, यहाँ दिया गया हो ओ एच, मेटा पे दिया गया हो C L, third double bond, double bond यहाँ पे देखिए ऐसे, यहाँ दिया गया हो O H C L, fourth number पे दिया गया आपको double bond, double bond, double bond और यहाँ पर ओ एच दिया गया हो। ठीक, ये हो जाएगा आर्थोक्लोरोफिनॉल, आई आर्थो मेटा मेटाक्लोरोफिनॉल, पैराक्लोरोफिनॉल और एक क्लोरोफिनॉल है। हम लोग कंपेयर करेंगे इनकी Acidic strength. तो पहचानिए सेम पैटर्न, जिसके एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी वह होगा स्ट्रॉन्ग एसिड, जिसके एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा वह होगा स्ट्रॉन्ग एसिड। तरीका सेम अपना लीजिएगा। H plus निकालेंगे बेटे आप लोग, एसिड के एनायन की स्टेबिलिटी पहचानिएगा, आंसर आता जाएगा। H plus निकालोगे यहाँ माइनस आएगा, H plus निकालोगे आप यहाँ माइनस आएगा, H plus निकालोगे आप यहाँ माइनस आएगा। इन चारों की स्टेबिलिटी पहचानते हैं। देखिए आर्थो पे लोन पेयर वाला है, प्लस एम तो होगा ही, ये माइनस आई भी होगा। मेटा पे रेजोनेंस होता नहीं है, मेसोमेरिक इफेक्ट होता नहीं, तो केवल माइनस आई होगा। पैरा पे होता है, ये माइनस एम भी होगा, सॉरी प्लस एम होगा और माइनस आई होगा। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। हेलोजन में एक चीज याद रखिएगा, दरअसल आपने पढ़ा है कि मेसोमेरिक इफेक्ट इंडक्टिव पे डोमिनेट करता है, बट हेलोजन में ऐसा नहीं होता। हेलोजन में इसका उल्टा होता है। हेलोजन में इंडक्टिव इफेक्ट मेसोमेरिक के ऊपर डोमिनेट करती है। इसका रीजन हमने मेसोमेरिक इफेक्ट में बताया है, यहाँ पे डायरेक्ट उसका एप्लीकेशन करेंगे। अगर ना पढ़े हो मेसोमेरिक इफेक्ट तो आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, mesomeric effect by SN Singh, आपको लेक्चर मिल जाएगा। ठीक है, आइए यहाँ देखते हैं हम लोग। अब यहाँ पे I am आपको सोचना नहीं है, इसका भी एम नहीं सोचना है, केवल आई सोचना है। अब माइनस आई से जरा सोचो बेटा, और माइनस आई से यह इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ विड्रा करेगा, और जब इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ विड्रा करेगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉनों की हो जाएगी कमी, इलेक्ट्रॉनों की कमी से निगेटिव चार्ज घट जाता है।
चार्ज घटेगा तो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। और इंडक्टिव इफेक्ट में एक बात और चीज़ अच्छी बात है, ये डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। दूरी ज़्यादा होगी तो आई पावर घट जाती है, दूरी कम तो आई पावर बढ़ जाती है। जानते हो इतना बेसिक याद करने के लिए, तो डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। तो इसकी दूरी कम है, इसकी पावर ज़्यादा होगी, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रा करेगा। इसकी दूरी थोड़ा ज़्यादा हो गई, इसकी पावर थोड़ी सी कम हो जाएगी। दूरी और ज़्यादा, इसकी पावर और कम। यहाँ कोई एक्स्ट्रा नहीं है, रिंग किस तो सब में कॉमन, रिंग से क्या हो, कुछ नहीं। तो सबसे ज़्यादा पावर से इलेक्ट्रॉन कौन विड्रा करेगा, फर्स्ट वाला। तो फर्स्ट वाला सबसे स्टेबल हो जाएगा, फर्स्ट वाला, फिर सेकंड वाला, ठीक है, फिर थर्ड, फिर फोर। ये है इनकी स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी ऑफ एनायन। कोई डाउट हो देख समझ लीजिए ध्यान से, क्योंकि इसी पे सब होने वाले हैं, स्टेबिलिटी ऑफ एनायन। और जब ये स्टेबिलिटी ऑफ एनायन है तो जब ये फिनॉल फॉर्म होगा इसका, सब कुछ समझ आ गया ना बेटे, देखो माइनस आई है ना, तो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, इलेक्ट्रॉनों की कमी से नेगेटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड घट जाएगा तो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। ये ज़्यादा पावर से खींचेगा, जस्ट बगल में है, ये थोड़ा दूरी ज़्यादा हो गई, थोड़ा पावर कम खींचने वाली हो जाएगी, थोड़ा कम चार्ज घटेगा। यहाँ दूरी और ज़्यादा हो गई तो इसकी आई पावर और कम हो जाएगी, थोड़ा और कम खींचेगा, यहाँ कोई है ही नहीं है। तो सबसे स्टेबल फर्स्ट, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, यह इनके एनायन की स्टेबिलिटी हो गई। अब अगर सब पे एच हो, यहाँ पर भी एच हो, यहाँ पर भी एच हो, यहाँ पर भी एच हो अगर, और बेटे इस पर भी एच अगर हो, तो इनके Acidic strength की जो तुलना हो जाएगी वो फर्स्ट वाला ज़्यादा एसिडिक, फिर सेकंड वाला, फिर थर्ड वाला, फिर फोर्थ वाला। ये है इनकी Acidic strength, Acidic strength. आगे समझना <laughs> बहुत आसान है। चलिए एक और देखते हैं। अगर यहाँ पे फर्स्ट चेंज करते हैं, यहाँ पे बी आर होता, यहाँ बी आर होता, यहाँ बी आर होता, ऐसे होता अगर, तो भी हेलोजन से सेम ऑर्डर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, सेम ऑर्डर, कोई दिक्कत नहीं, कोई डिफरेंस नहीं, ठीक है, यही ऑर्डर होगा। अगर बेटा आई बी आर की जगह पे अगर आई होता, यहाँ पे आई होता, यहाँ पे आई होता, तभी सेम ऑर्डर पाया गया है। नोट करते जाए साथ में, तभी ऑर्डर सेम ही पाया गया है। Acidic strength और स्टेबिलिटी ऑफ एनायन का कोई डिफरेंस नहीं, ठीक, देख लीजिए। हाँ, फिर देखिए, अगर यहाँ पे एफ होता, यहाँ पर एफ होता, यहाँ पर एफ होता, तभी ऑर्डर ही पाया गया, कोई चेंज नहीं आया। देखिए सब हेलोजन सेम है, कोई अंतर नहीं आ रहा है। Acidic strength का ऑर्डर एक सेम है, नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है। अब अगर थोड़ा सा डिफरेंस करते हैं, अगर देखिए यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं अगर आप, तो यहाँ पे अगर करोगे आप सी एल, यहाँ करोगे आप बी आर, यहाँ करोगे आप आई, अगर ऐड कर देते हैं फिनॉल केवल, ऐसे देखिए यहाँ फिनॉल अगर करो ऐसे ओ एच हो। अब इसमें थोड़ा सा चीज़ें बदल जाएंगी, देखिए ऐसे। अब यहाँ पे F, यहाँ सी एल, यहाँ बी आर, यहाँ आई और यहाँ पे फिनॉल है। तो इसमें Acidic strength का ऑर्डर जो रियली होना चाहिए, यहाँ पे F C L B R क्या होना चाहिए, वही सेम पैटर्न देखिए। आप माइनस सोचेंगे, ज़्यादा माइनस आई है, माइनस आई ये भी है, माइनस आई ये भी, माइनस एम सोचना नहीं है, माइनस एम तो ये भी है, माइनस एम भी है, माइनस एम भी है, ये माइनस आई भी है, माइनस एम भी है, ये भी माइनस आई है और माइनस एम भी है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। और आप जानते हो इनका एम आपको सोचना नहीं है, यहाँ पे एम नहीं सोचना होता, यहाँ पे एम नहीं सोचना होता, यहाँ पे एम नहीं सोचना होता ऐसे। तो अब इसमें लास्ट में क्या करेंगे हम लोग, बस देखिए ऐसे, तो ये सबसे ज़्यादा पावर से यहाँ पे H plus निकालोगे माइनस आ जाता, यहाँ से निकालोगे H plus ये माइनस आ जाता, H plus निकालोगे माइनस आ जाता, यहाँ पे ऐसे देखिए। तो इस पैटर्न के बेसिस पे अगर आपसे केवल क्वेश्चन पूछे स्टेबिलिटी ऑफ एनायन की, तो सबसे ज़्यादा पावरफुल तो माइनस आई एफ है, ज़्यादा पावर से इलेक्ट्रॉन विड्रा करेगा, सबसे कम चार्ज यही हो जाएगा, सबसे स्टेबल तो फर्स्ट आएगा, इसकी आई पावर थोड़ी सी इसकी कम सेकंड हो जाएगा, फिर थर्ड हो जाएगा, फिर फोर हो जाएगा, फिर पांचवा आ जाएगा ऐसे। ये है इनके स्टेबिलिटी ऑफ एनायन का ऑर्डर, स्टेबिलिटी ऑफ एनायन ऐसे, ठीक। तो Acidic strength का ऑर्डर भी होना चाहिए था, यानी कि है ना ऑर्डर यही होना चाहिए था। ये बेटा एक चीज यहां से याद रखना लास्ट में, क्या याद करोगे कि जो पाया गया है कि जो जैसे यहाँ पे H रखते हैं अगर हम, जैसे यहाँ पे H हो गया, यहाँ पर भी H हो गया, अगर यहाँ पर भी H हो गया, यहाँ पर भी H और यहाँ पर भी H हो गया अगर, तो क्या पाया गया कि यहाँ पे जो OH है, तो यहाँ पे OH तो ऐसे यहाँ पे इनके बीच में पाई गई है इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। यहाँ पर कौन सी है, यहाँ जगह है इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ऐसे पाई गई है। तो इसकी वजह से जब H plus चला गया इंट्रा मॉलिक्यूलर बॉन्डिंग में, तो इस H के निकलने में दिक्कत आती है, तो इस वजह से इसकी एसिडिक पावर थोड़ी सी घट जाती है। थोड़ी सी घटने का मतलब देखिए जो सबसे ज़्यादा एसिडिक होना चाहिए, वो थोड़ा सा कमजोर होकर के पाया क्या गया है, सेकंड ज़्यादा एसिडिक होता है यानी क्लोरोफिनॉल, फिर ब्रोमो वाला भी इससे ज़्यादा होता है, और देखिए ऐसे ये फर्स्ट यहाँ पे आ गया और इस तरह से ये इसका Acidic strength का ऑर्डर पाया गया है। तो होना चाहिए था ऑर्डर ये वाला, देखिए फर्स्ट सबसे अधिक होना चाहिए था, फर्स्ट फर्स्ट वाला यहाँ पे आ गया, इसकी एसिडिक पावर थोड़ी सी घट गई है। तो आप क्या याद रखोगे, it is due to intramolecular hydrogen bonding, intramolecular hydrogen bonding, इस वजह से इसकी पावर घट गई है, ठीक ना। तो इसको आपको यहां तक याद रखना है, ठीक। ये देखा आपने फिनॉल और जितने फिनॉल के सब्सटीट्यूट फॉर्म हैं उन सब की Acidic strength का ऑर्डर, ठीक। अब इसके बाद वाले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड और फिनॉल को कंपेयर करेंगे, और फिर जितने तरह के कार्बोक्सिलिक एसिड्स होते हैं उन सब की Acidic strength compare करेंगे, ठीक है। इस लेक्चर में इतना ही। खूब जम के पढ़ें आप लोग। All the best.